हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो ऐप है बहुत amazing है। आज की इस ऐप की लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से जाके आप इसे यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों आज की ऐप बहुत ज़्यादा amazing होने वाली है, क्योंकि आज की ऐप music से रिलेटेड है। जो लोग इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड जो ज़्यादा जानकारी जानते हैं, ज़्यादा जानते हैं इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में या फिर music से रिलेटेड ज़्यादा जानते हैं, तो उनके लिए ये ऐप बहुत फ़ायदेमंद होने वाली है, बहुत अच्छी होने वाली है। ओके दोस्तों, तो एंड तक देखिएगा इस वीडियो को, ज़रा सा स्किप मत कीजिएगा। इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप खुद की अपनी एक तरीके से इंस्ट्रूमेंट क्रिएट कर सकते हैं। इंस्ट्रूमेंट कहने का मतलब है बैकग्राउंड music जो होते हैं वैसा, बीट बॉक्सिंग जैसा कुछ भी आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे माई music पे जाके आप क्रिएट कर सकते हैं कोई भी रिकॉर्ड। इस पे क्लिक करेंगे आप जैसे ही प्लस के
This is how job hunting used to be. It's time to change the
जैसे ही, तो इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप अपनी बीट बना सकते हैं। ओके दोस्तों, यहाँ पे जैसे कि ऑप्शन दे रखे हैं, देख सकते हैं आप अपने इफेक्ट्स यूज़ कर सकते हैं अगर आप यूज़ करना चाहते हो। बहुत कमाल की एप्लीकेशन है ये। ओके दोस्तों, तो जो लोग अपना बीट बनाना चाहते हैं music से रिलेटेड कुछ भी, बैकग्राउंड music वगैरह जैसा कि बीट बॉक्सिंग जैसा कुछ यूज़ करना चाहते हैं, तो ये एप्लीकेशन बहुत सही है। यहाँ पे आप देखिए डिफरेंट डिफरेंट तरीके की चीज़ें यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे बहुत सारे नेम्स गिवन हैं। ओके दोस्तों, इफ़ेक्ट्स हैं ये, ऑडियो इफ़ेक्ट्स जिन्हें बोलते हैं, तो इन्हें आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत कमाल की है ये एप्लीकेशन। ओके दोस्तों, इसके अलावा यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शंस हैं यहाँ पे, जैसे कि बीट देख सकते हैं, बीट भी चार तरीके की दे रखी हैं। इसके अलावा यहाँ पे सिंथ, विसल, इस तरीके से क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं, क्लिक कीजिएगा। और इसके अलावा यहाँ पे अगर आपको रिकॉर्ड करना है तो यहाँ पे रिकॉर्ड का ऑप्शन है। आप जैसे ही रिकॉर्ड के ऑप्शन को करेंगे तो ये रिकॉर्डिंग चालू हो जाएगी। तो जो भी आप बीट बजाएंगे वो रिकॉर्ड हो जाएगी और उसे आप देन बाद में यूज़ कर सकते हैं। इसमें कुछ पार्ट्स पेड भी है, यानी कि प्रीमियम भी है, लेकिन इनकेस अगर आपको प्रीमियम यूज़ नहीं करना तो फ्री भी आप यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, यहाँ पे इस तरीके से इसे यूज़ कीजिएगा। यहाँ पे एक और ऑप्शन है स्लाइड का। ओके दोस्तों, यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको और देखने को मिल जाएंगी। बीट बॉक्सिंग टाइप का अगर आप यूज़ करना चाहें, बा, बास यूज़ करना चाहें, ओके दोस्तों, वॉक्स, एफ एक्स, जो भी आप यूज़ करना चाहें, स्ट्रिंग्स, pad, बहुत सारे ऑप्शन गिवन हैं। मे बी बहुत सारे लोगों को इन सब चीज़ों के बारे में पता ना हो। ऑडियो थोड़ा बंद कर देते हैं दोस्तों। अभी बहुत सारे लोगों को इस चीज़ के बारे में मे भी पता ना हो, लेकिन जो लोग music से रिलेटेड हैं, जानते हैं बीट बॉक्सिंग वगैरह ये सारी चीज़ें क्या होती है, बीट क्या होती है, music पे बीट क्या होता है और इंस्ट्रूमेंट क्या होता है, बैकग्राउंड music क्या होते हैं, तो ये चीज़ उनके लिए बहुत अच्छी होने वाली है। इसके अलावा यहाँ पे कुछ प्रीमियम चीज़ें नीचे दे रखी हैं, जैसे कि फ्लैंगर, फ्लैंगर का ऑप्शन दे रखा है जो कि आप प्रो वर्जन में ही यूज़ कर पाएंगे, इसके लिए आपको परचेज़ करना पड़ेगा। ओके दोस्तों, और इस तरीके से देख सकते हैं जैसे ये रिकॉर्डिंग हो जाएगी यहाँ पे इसे आप सेव कर सकते हैं और देन इसे यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, और यहाँ पे इस तरीके से इसे मूव भी कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं फिल्टराइजेशन के लिए। ओके दोस्तों, तो यूज़ कीजिएगा इस एप्लीकेशन को, बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है, बहुत ही पॉजिटिव रिव्यूज़ हैं इसके, अच्छे रिव्यूज़ हैं और इसके लाखों में, यूँ मान लीजिए दोस्तों लाखों में पॉजिटिव रिव्यूज़ हैं। 4.5 से भी ज़्यादा की रेटिंग है, तकरीबन 4.7 की, बहुत ज़्यादा लोग इसे यूज़ करते हैं। ओके दोस्तों, प्रोफेशनल लेवल पे यूज़ की जाती है ये एप्लीकेशन, तो आप भी यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।